नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भावना गर्ग है। मैं डाइटिशियन हूँ यशोदा हॉस्पिटल कौशाम्बी में। पिछले दस साल से मैं इसी फील्ड में काम कर रही हूँ। आजकल लाइफ स्टाइल से रिलेटेड जो डिजीज़ेस बढ़ती जा रही हैं, हम लोगों को उसके बारे में अवेयरनेस भी बहुत हो रही है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में हमें मिथ भी है, मतलब जो सही नहीं है। आज हम डायबिटीज़ को लेके कुछ चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले तो हम ये जानते हैं कि डायबिटीज़ है क्या। डायबिटीज़ में बेसिकली हमारे शरीर में जो इंसुलिन की मात्रा है वो या तो बनने कम लगती है या जो बॉडी है उसको यूटिलाइज़ कम करने लगती है। डायबिटीज़ तीन तरह की होती है। एक टाइप वन डायबिटीज़ होती है जो छोटे बच्चों से ही शुरू हो जाती है, टाइप टू होती है जो अडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़ है, और तीसरी टाइप की डायबिटीज़ होती है जेस्टेशनल डायबिटीज़ जो हमारी प्रेग्नेंट मदर्स में हो जाती है। लेकिन अगर वो टाइमली इसको कंट्रोल कर लेंगे अपने डाइट के थ्रू भी और मेडिकेशन के थ्रू, तो ये बाद में कैरी होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। डायबिटीज़ के बारे में लोगों को बहुत सारे मिथ हो जाते हैं कि अब डायबिटीज़ हो गई तो हम कभी चीनी नहीं खा सकते, हम कोई फल नहीं खा सकते। ऐसा नहीं है। डायबिटीज़ को, डायबिटीज़ के बेसिकली तीन पिलर्स हैं जिसके थ्रू आप अपनी बीमारी को कंट्रोल में रख सकते हो। पहली चीज़ तो ये है कि ये ऐसा नहीं है डायबिटीज़ को आप मान के चलो कि ये हमारी क्योर हो जाएगी, ये एक क्योरेबल डिजीज़ नहीं है, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। कंट्रोल करने के लिए हमारी डाइट आती है, एक्सरसाइज आती है और मेडिकेशन आता है। इसमें से अगर आप एक भी चीज़ को मिस करेंगे तो डायबिटीज़ का कंट्रोल होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। डायबिटीज़ में बेसिकली डाइट हम क्या लें, हमारा होता है कि अगर हम, कुछ लोगों का ये कहना है कि हम दवाइयाँ खा रहे हैं तो हम कुछ भी खा सकते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। आपको डाइट को पूरी तरह से कंट्रोल करके ही खाना होता है। डायबिटीज़ में बेसिकली आपको इस तरह की चीज़ें लेनी है, क्या खाएं क्या ना खाएं, इस बारे में अगर हम बात करें तो आप हर चीज़ खा सकते हैं, लेकिन उसका अमाउंट मॉडरेट अमाउंट में होगा। अब अगर हम शुरुआत करेंगे तो सुबह अभी जो हम कर रहे होते हैं, जनरली लोगों का जो रूटीन होता है वो चाय होता है, चाय के साथ बिस्किट होता है। बिस्किट जो है हमारा वो कार्बोहाइड्रेट आ जाता है उसमें, जो कि हमारी कैलोरीज ज़्यादा बढ़ा देता है। तो अगर हम बिस्किट को ड्राई फ्रूट से रिप्लेस कर दें, सिर्फ हम चार से पाँच बादाम खाएंगे और दो अखरोट खाएंगे, तो इससे अच्छी क्वालिटी का हमें प्रोटीन मिलेगा और हमारे शुगर लेवल कंट्रोल में रहेंगे। इसके बाद आप नाश्ते में देखते हैं तो जनरली हमारे घरों में, जनरली यूपी की साइड देखा जाता है, दिल्ली की साइड देखा जाता है, पराठे जो है हमारा मेन आहार आता है। सुबह सुबह लोग पराठे खाते हैं, उसको भी बटर के साथ खा रहे हैं। तो अगर हम पराठे खा रहे हैं उसको हम स्टफ्ड रोटी से रिप्लेस कर दें, या आप दूध के साथ कोई सीरियल ले लें, जैसे आपने ओट्स ले लिया, म्यूज़ली ले ली, वीट फ्लेक्स ले लिए, साथ में आपको ऐड करना है जो स्प्राउट्स। स्प्राउट से हमें अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन मिलेगा। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो मिलेगी वो फाइबर या रेशा।
फाइबर या रेशे का डायबिटीज़ के कंट्रोल होने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये हमारे शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, ये हमारी भूख को लिमिटेड करता है और हमें जो जल्दी जल्दी भूख लगती है, क्रेविंग होती है, उसको भी ये कंट्रोल करता है। तो हमेशा ये कि थंब रूल की तरह मानिए कि आप सीरियल एक लेंगे, साथ में स्प्राउट्स लेंगे अपना रूटीन बनाने के लिए। फ्रूट्स को कभी भी आप मेजर मील के साथ मत लो। जो जनरल एक ट्रेडिशन चला रहा है कि नाश्ते में फ्रूट खा लिए, लंच में फ्रूट खा लिए, डिनर में, आपको फ्रूट को खाने के बीच में गैप करके खाना है। तो जैसे आपने आठ से नौ में ब्रेकफास्ट करा, ग्यारह से बारह के बीच में आप फ्रूट्स लीजिए। फ्रूट्स में भी जो हाई कार्बोहाइड्रेट वाले हैं, जैसे आम, केला, चीकू, अंगूर, लीची, इन पांच फलों को लिमिटेड करना है। बाकी आप सौ से डेढ़ सौ ग्राम फ्रूट्स ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर डायबिटीज़ एक बार हो गई है तो आप फ्रूट्स नहीं ले सकते, लेकिन अपना शुगर लेवल लगातार आपको चेक कराते रहना है। इसके बाद एक आता है सैलेड का रोल हमारा। जनरली आप देखिए लोग लंच में, डिनर में दाल रोटी सब्ज़ी तो सभी खाते हैं, लेकिन सैलेड का इस्तेमाल नहीं करते। तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सैलेड अपनी डाइट में ऐड करना। तो जब भी आप लंच कर रहे हो, आप डिनर कर रहे हो, आप एक प्लेट सैलेड खाओगे। कोई सी भी दाल सब्ज़ी, सब्ज़ी में आलू की मात्रा कम रखनी है, ऐसा नहीं है आप बिल्कुल नहीं ले सकते, लेकिन एक दो पीस से ज़्यादा नहीं लेना है। इसके बाद आप दही ले लीजिए, रायता ले लीजिए, छाछ ले लीजिए और चपाती। चपाती को और ज़्यादा आप फाइबर रिच बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा रेशा ऐड कर सकते हैं। इसमें रेशा ऐड करने के लिए ब्रान आती है बाज़ार में, ओट्स की ब्रान आती है, वो आप ऐड कर लीजिए, जिससे आपका फाइबर बढ़ जाए। इसके बाद आप शाम के स्नैक्स पे आते हैं। Generally tea coffee with biscuits या भुजिया, नमकीन, इस तरह की चीज़ें लेते हैं। उसको भी आप अपने एक हेल्दी ऑप्शन से रिप्लेस करिए। आप उसकी जगह भुना चना ले लीजिए, आप पनीर के पीसेस ले सकते हैं, आप अंडे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडे को अगर आप डेली ले रहे हैं तो आप एग वाइट ही लीजिएगा, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ने का भी चांस रहता है। या आप उस टाइम पनीर के पीसेस ले सकते हैं, भुना हुआ मखाना ले सकते हैं, रादर देन बिस्किट एंड नमकीन। रात का खाना कोशिश करिए आप टाइम से खा पाएँ। अगर आप आठ बजे तक अपना डिनर कर लेते हैं तो ये एक अच्छा है, क्योंकि होता क्या है जनरली लेट डिनर करा है हमने, खाना खाया और सो गए। इससे क्या हुआ कि जो सारी कैलोरी है वो आपके शरीर में ही रहती है, शुगर आपकी बढ़ने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप रात का खाना कोशिश करिए आठ बजे तक खा लें और रात को सोते समय एक कप दूध पीने की आदत ज़रूर डालें। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि डायबिटीज़ में हमारे दो कॉम्प्लिकेशन कई बार देखे जाते हैं। एक तो हाइपरग्लाइसीमिया कि शुगर लेवल बढ़ गया, एक हाइपोग्लाइसीमिया शुगर लेवल कम हो गया। जो हाइपोग्लाइसीमिया है और ये अर्ली मॉर्निंग होने के सिम्टम्स ज़्यादा होते हैं। इसमें हमारे साथ परेशानी क्या होती है कि पेशेंट कुछ बताने की कंडीशन में ही नहीं होता। सपोज़ आप सुबह उठे, आपको लगा कि आपको चक्कर आ रहे हैं, आपकी शुगर <clears throat> कम हो रही है ज़्यादा, ये तो आप चेक करके ही पता लगा पाओगे।
फिर होता क्या है इसमें, अगर आपकी शुगर बहुत कम हो गई तो आप कोमा में भी जा सकते हैं। तो इन सबसे बचने के लिए एक तो ये है कि रात में आप एक स्नैक या मिल्क पीने की आदत डालें और इन केस हाइपो वाले सिम्टम्स लग रहे हैं, आपको शुगर लेवल कम लग रहे हैं, तो आप तुरंत कोई मीठी चीज़ खा लें। इसमें आप कुछ ढूंढने के चक्कर में ना पड़ें, आपको जो इजीली अवेलेबल है, चाहे वो बिस्किट है, चाहे ग्लूकोज़ है, चाहे जूस है, इंस्टेंट जो भी मिले वो आप ले लें और उसके आधे घंटे बाद अपनी शुगर चेक करेंगे। अगर वो लेवल में आ गई ठीक है, नहीं तो फिर कुछ खा के आधे घंटे बाद दोबारा से शुगर को चेक करेंगे। इस तरह से ये सिंपल से स्टेप्स अगर आप ध्यान रखेंगे तो काफ़ी हद तक इसके साथ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो एक्सरसाइज। अगर आप लोग बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं करते तो 15 से 20 मिनट और इसको धीरे धीरे 40 से 45 मिनट तक आपको ब्रिस्क वॉक करनी है। ब्रिस्क वॉक तेज़ चाल से चलना है इससे, और कोशिश ये करनी है आप सुबह वॉक करें रादर देन रात में। खाली पेट आप वॉक करेंगे वो हमारे लिए ज़्यादा सेहतमंद होगी। इस तरह से ये बेसिक पॉइंट आपने कार्बोहाइड्रेट जो है वो आप कॉम्प्लेक्स वाले लेकर, शुगर का इंटेक कम करके, आर्टिफिशियल स्वीटनर्स का इंटेक कम करके, प्रॉपर एक्सरसाइज का, मेडिकेशन के थ्रू ये सब आप अपना रखोगे तो आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और जो इससे कॉम्प्लिकेशन होने के चांस हैं उनको आप काफ़ी हद तक डिले कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आप चाहते हैं इससे रिलेटेड जानकारी आपको लगातार मिलती रहे तो बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा। Thank you.